हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आज Morning News में मैं आज काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं और जिनका शायद आप सभी को इंतजार होगा। तो साथियों, मेरे पास बार-बार काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हैं और उन क्वेश्चन के मैं रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन आ रहा है कि जो स्पेशल वाले हैं, क्योंकि पहले डीएसएसबी ने कहा था कि स्पेशल पे वर्क चल रहा है, सबसे पहले स्पेशल वालों का काम पूरा किया जाएगा। तो अब क्वेश्चन आ रहा है कि स्पेशल वालों का काम पूरा हुआ है, नहीं हुआ है, कब तक फाइनल रिजल्ट आएगा, ये, ये सारी चीजें पूछी जा रही हैं। तो साथियों, आपको बता देता हूं, डीएसएसबी ने पहले कहा था कि सबसे पहले स्पेशल वालों का काम होगा Mcd prt वालों से भी पहले, लेकिन अब जो सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग Mcd prt के बाद और भी काफी रिजल्ट्स आ चुके हैं, लेकिन अभी स्पेशल वालों के ऊपर उन्होंने कोई ध्यान शायद नहीं दिया है। हो सकता है कि स्पेशल वालों का रिजल्ट आपको किसी भी दिन देखने को मिले, लेकिन अभी वहां से कोई फिक्स डेट पता नहीं है कि कब तक वो ये काम कर देंगे। तो मैं उन साथियों से कहना चाहता हूं जिन्होंने स्पेशल वालों का एग्जाम दिया, special educators, special education teachers, तो आप आरटीआई लगा के एक बार पता कर लीजिए। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन आता है, क्योंकि ये तो बात हो गई स्पेशल वालों की, तो मुझे अभी कोई ऐसा कंफर्म नहीं है कि मैं आपको बता दूं तब आएगा तब आएगा। इसके बाद क्वेश्चन आ रहे हैं कि Doe का जो रिजल्ट है, Doe का रिजल्ट कब तक आ जाएगा, फाइनल रिजल्ट। तो साथियों, Doe का जो रिजल्ट है, जैसा आप देख रहे हैं कि डीएसएसबी ने फैब में काफी रिजल्ट दे दिए हैं। हो सकता है कि किसी भी दिन Doe का रिजल्ट आ जाए, और जैसा मैंने आपको बताया था कि मार्च तक भी कुछ रिजल्ट जा सकते हैं, लेकिन मार्च स्टार्टिंग तक, या तो मार्च स्टार्टिंग में ही उसका रिजल्ट आ जाए, या जो लास्ट है फैब लास्ट, इसमें रिजल्ट आ सकते हैं। तो ये अपडेट है अभी। इसके बाद कुछ क्वेश्चन ये भी आ रहे हैं कि क्या Mcd prt का एग्जाम कैंसिल हो सकता है। तो साथियों, मैं आपको बता देता हूं, Mcd prt का जो एग्जाम है उसके कैंसिल के पक्ष में हम नहीं है। सबसे पहले बच्चों के साथ जस्टिस हो, सबसे पहले नॉर्मलाइजेशन में बदलाव हो, फेयर तरीके से नॉर्मलाइजेशन हो, ये सारी चीज़ें हों। और सीबीआई इंक्वायरी की भी आपको पता है बात चल रही है और उम्मीद ये है कि जल्दी सीबीआई इंक्वायरी भी होगी। तो सबसे पहले ये कि जस्टिस हो, अगर किसी के साथ गलत हुआ कहीं भी तो उसको न्याय मिले, ये नहीं कि सारी चीज़ें दबकर रह जाएं। देखो कुछ ना कुछ गलत तो है, ये आपको भी पता है, तो जस्टिस मिले। तो good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।